हेलो एवरीवन, हमारे चैनल Food From Home में आपका स्वागत है। तो आज हम बनाएंगे सेहत से भरपूर आंवले का टेस्टी चटपटा अचार। तो चलिए बनाते हैं। आंवले का अचार बनाने के लिए हमने हाफ के जी पाँच सौ ग्राम आंवला ले लिया है। आंवला लेते समय आप ध्यान दें कि आंवला कहीं से भी कटा फटा गला ना हो, एकदम फ्रेश ताज़ा हो। तो हमने आंवले को साफ से धो लिया है। अब इसे हम बॉयल करेंगे। तो बॉयल करने के लिए हमने एक भगोने में दो से ढाई गिलास पानी ले लिया है। गैस को हमने ऑन रखा हुआ है। अब इसमें हम आंवला डाल के बॉयल कर लेंगे। सारा आंवला हम भगोने में डाल देते हैं। फ्लेम को हमने हाई रखा है। इसे कवर कर देंगे जिससे जल्दी से इसमें उबाल आ जाए। उबाल आ गया है। इसे कवर करके हम इसे बॉयल करेंगे और फ्लेम को मीडियम टू हाई कर देंगे। ये देखिए आंवला हमारा पक चुका है। गैस को हमने ऑफ कर दिया है, सॉफ्ट हो गया है। आपको हम निकाल के दिखाते हैं कि हम इसकी पहचान कैसे करेंगे कि हमारा आंवला तैयार है। ये देखिए इसकी कली आपको दिख रहा होगा, अलग हो गया है। यही पहचान है कि आंवला पक चुका है, सॉफ्ट हो गया है। इसे पकने में दस मिनट लगा है। अब सारा आंवला हम पानी से बाहर निकाल लेंगे। अगर आप इस तरीके से अचार बनाते हैं तो आपके अचार सालों ख़राब नहीं होगा, लंबा चलेगा। तो सारे आंवले हमने निकाल लिए हैं। इसे हम ठंडा होने के लिए रख देते हैं। ठंडा हो गया है। अब एक एक कली हम अलग कर लेंगे। बहुत ही आसानी से अलग हो जाता है। बीज को हम साइड में रखेंगे, बीज का इस्तेमाल हमें नहीं करना है। ये देखिए कितनी आसानी से सारी कलियां अलग हो रही हैं। इसी तरीके से हमें सारे आंवले के कलियां अलग-अलग कर लेना है। आंवला ठंड के मौसम में ही मिलता है, बहुत जल्दी इसका सीजन चला जाता है और ये बहुत ही फ़ायदेमंद, हेल्दी है। तो इसे हम सबको, बड़े बच्चे सभी को किसी न किसी फॉर्म में जो भी आपको पसंद आता हो, अचार, मुरब्बा, कैंडी, चटनी, जिस फॉर्म में आप पसंद करते हैं आप इसे बनाएं और खाएं। इसमें विटामिन सी भरपूर मात्रा में होता है। ये हमारे स्किन, आँख और बाल के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। एक एक कली को हमने अलग कर दिया है। थाली में हमने इसे अच्छे से फैला दिया है। अब इसे हम सुखा लेंगे। तो सुखाने के लिए इसे हम धूप में ले चलेंगे। धूप में सुखाने के बाद मिलते हैं। ये देखिए हमने इसे धूप में सुखा लिया है। धूप में सूखने के बाद इसका कलर भी चेंज हो गया है। पूरे तीन घंटे की धूप में हमने इसे सुखाया है। हमारे यहाँ धूप कम हो रहा है। अगर आप पूरे दिन की धूप में सुखाते हैं तो आपके अचार लंबा चलता है। अब अचार के लिए मसाले तैयार कर लेते हैं। एक चम्मच धनिया, दो चम्मच सौंफ, एक चम्मच जीरा और एक चम्मच अजवाइन।
आधा चम्मच मेथी दाना। इन सबको मीडियम फ्लेम पे खुशबू आने तक भून लेंगे। कंटिन्यू इसे चलाते रहेंगे। ये देखिए खुशबू आने लगा है, भून चुका है, कलर भी हल्का सा चेंज लग रहा है। गैस को ऑफ करेंगे और इसे हल्का ठंडा होने के बाद इसे ग्राइंड कर लेंगे। तो इसे हम ग्राइंडर जार में डाल देते हैं। इसके साथ ही हम दो चम्मच पीला सरसों पीस लेंगे। तो दो चम्मच सरसों हम ग्राइंडर जार में डालेंगे। ये देखिए मसाले हमारे पीस चुके हैं। बहुत ज़्यादा हमने बारीक नहीं किया है, हल्का सा दरदरा रखा है। ये देखिए अब हम सरसों का तेल गरम करेंगे। तो हमने एक पैन में आधा कप सरसों का तेल ले लिया है, इसे हम गरम कर लेते हैं। बहुत ज़्यादा जलाना नहीं है, बस धुआं उठने के बाद गैस को बंद कर देंगे। धुआं उठने लगा है, अब हम गैस को ऑफ करेंगे और इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। ऑयल 80% ठंडा हो गया है, 20% ही गर्म है, बस हल्का सा। तो वन फोर्थ चम्मच हींग, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच मंगरेल कलौंजी इसमें ऐड करेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स हो गया है, अब इसे हम साइड में रखते हैं। अब एक हम बड़ा सा मिक्सिंग बोल लेंगे और जो आंवला हमने धूप में सुखा के रखा था उसे हम इस बोल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। ये देखिए आंवले में बिल्कुल ही मॉइस्चर नहीं है। आप केवल आंवले का अचार बना सकते हैं, बट इसमें हम हरी मिर्च भी ऐड करेंगे। वो हम आपको आगे बताएंगे कब और कैसे मिक्स करना है। अब इसमें हम तेल और मसाले मिक्स करेंगे। तो जो मसाला हमने पीस के रखा था उसे ऐड करेंगे। आधा चम्मच कलर के लिए कश्मीरी लाल मिर्च, आधा चम्मच तीखी लाल मिर्च, एक चम्मच काला नमक, एक चम्मच नॉर्मल नमक। अचार में नमक ज़्यादा ही डालना होता है, तभी अचार लंबा चलता है, जल्दी ख़राब नहीं होता है। अब इसमें हम ऐड करेंगे हरी मिर्च। तो हमने हरी मिर्च को अच्छे से धो के पोंछ के सुखा लिया है, बीच से कट लगा लिया है, इसे ऐड कर देंगे। करीब ये 25 से 30 हरी मिर्च है। अब इसमें हम ऐड करेंगे ठंडा किया हुआ सरसों का तेल। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसमें हमने हल्दी, हींग और मंगरेल ऐड किया हुआ था, वो अच्छे से मिक्स हो जाए। अब सारे मसाले और तेल को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अभी हमने अचार में तेल कम डाला है, इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद दो से तीन दिन इसे धूप दिखाएंगे, बीच-बीच में चलाते रहेंगे। तीन दिन बाद अचार खाने के लिए तैयार है। ये देखिए अच्छे से मिक्स हो गया है। एक कोई भी जार लेंगे, कंटेनर, उसे अच्छे से साफ कर लेंगे और धूप में सुखा लेंगे। फिर हम सारे अचार उसमें फिल कर देंगे। जितने लेवल में अचार है उतने लेवल में हम सरसों का तेल इसमें ऐड करेंगे। पूरा डिप होना चाहिए अचार। उसके बाद दो तीन दिन और हम धूप दिखाएंगे। फिर आप अचार को स्टोर कर सकते हैं, बिल्कुल ही ख़राब नहीं होगा, सालों साल चलेगा।